हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल easy method में। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज की वीडियो में देखिए मैं पुरानी कुर्ती से तीन आइडिया आपके साथ शेयर करती हूँ। इस तरीके की जो बेकार कुर्ती हो जाती है, पुरानी हो जाती है, हम उसको पहनते नहीं हैं, तो उससे भी हम बहुत सुंदर और काम की चीज़ें तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने कुर्ती को उल्टी साइड करके रखा है। अब देखिए इसके ऊपर मैं साड़ी को रख देती हूँ। इस तरीके से हम हैंगर में साड़ी को हैंग करके रखते हैं, तो इस तरीके से ही मैंने हैंगर के साथ इस साड़ी को इस तरीके से कुर्ती के ऊपर रखा है। और कुर्ती के ऊपर रखने के बाद ये देखिए इस तरीके से निशान लगाने हैं। जितना ये साइज़ है उससे आप दो इंच एक्स्ट्रा निशान लगा दें। देखिए आप जैसे साड़ी को हैंग करके रखते हैं, अगर लंबे में हैंग करके रखते हैं तो उस तरीके से ये निशान लगाने हैं। मैंने देखिए इस तरीके से साड़ी को हैंग करके रखा था, तो उस तरीके से ये मैंने निशान लगाए हैं। ये देखिए निशान लगाने के बाद देखिए जो निशान थे उसके ऊपर से मैं कट कर देती हूँ। इस तरीके से देखिए मैंने ये कट कर लिया है। इस तरीके से हम दो या तीन मिनट में ही साड़ी का कवर बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए कट करने के बाद साड़ी को मैं अभी उठा लेती हूँ और इसके ऊपर सिलाई लगाती हूँ। ये देखिए सिलाई जहाँ से लेते हुए इस साइड जहाँ तक लगानी है, जो है यहाँ से थोड़ा इंच आप छोड़ दें, उसके ऊपर सिलाई ना लगाएं। बाकी देखिए ये सिलाई लगानी है, ये मैंने सिलाई लगा दी है। ये देखिए थोड़ा सा हिस्सा छोड़ दिया है। ये देखिए सिलाई लगाने के बाद नीचे वाली साइड से भी देखिए इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए ये सिलाई लगानी है। इसके ऊपर भी पूरे में इस तरीके से थोड़ा थोड़ा कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दें। ये सिलाई देखिए मैंने लगा दी है। तो इस तरीके से देखिए ये साड़ी का कवर बनके तैयार हो गया है। क्योंकि हम जब हैंगर में साड़ी को हैंग करके रखते हैं, अलमारी में भी अगर रखते हैं तो भी डस्ट उसके ऊपर आ जाती है। इसलिए अगर हम इस तरीके के कवर बनाकर रखते हैं तो साड़ी बिल्कुल भी गंदी नहीं होगी और ये कवर आसानी से हम घर में बना सकते हैं। सिर्फ दो या तीन मिनट में इस तरीके के कवर बन जाते हैं, वो वो भी बेकार पुराने कपड़ों से। इस तरीके से साड़ी का कवर, सूट का कवर, लहंगे का कवर आप आसानी से बना सकते हैं।
जिसके ऊपर कोई भी खर्चा भी नहीं होता और दो तीन मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए, अब इसको हम अपनी अलमारी में हैंग करके रख दें तो हमारे कपड़े बिल्कुल भी गंदे नहीं होते। चलिए अब सेकंड आइडिया आपके साथ शेयर करती हूँ। ये देखिए, जो नीचे से कपड़े का पीस बच गया था, देखिए इसको मैं पहले सीधा कट कर लेती हूँ। इस तरीके से सीधा कट करने के बाद इसके ऊपर देखिए इस तरीके से सिलाई लगानी है। ये देखिए इस साइड सिलाई मैं लगा देती हूँ। इस तरीके से इसे एक रेक्टेंगल पीस बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। तो ये देखिए एक पीस बन के तैयार हो गया है। अब एक साइड से देखिए दो इंच का निशान लगाना है। निशान लगाने के बाद दूसरी साइड को देखिए इस तरीके से जहाँ तक फोल्ड करके रखना है। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके रखना है और फोल्ड करके रखने के बाद दो साइड इसके सिलाई लगानी है। ये देखिए ये मैंने दोनों साइड सिलाई लगा दी है। अब इसको सीधा कर लेती हूँ। ये देखिए सीधा मैंने कर लिया है। अब देखिए इस साइड से तिरछा इस तरीके से फोल्ड करके रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से मैंने फोल्ड कर दिया है। इसके ऊपर अभी पिन लगाई है और पिन लगाने के बाद सिलाई लगानी है और दूसरी साइड भी इस तरीके से तिरछा फोल्ड करने के बाद सिलाई लगानी है। ये मैं सिलाई लगा देती हूँ। ये देखिए ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब सिलाई लगाने के बाद ये मैंने वेलक्रो के पीस लिए हैं। ये देखिए ये वेलक्रो के दो पीस लिए हैं। और वेलक्रो को देखिए इस तरीके से सिलाई से अटैच करना है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। ये देखिए ये वेलक्रो मैंने अटैच कर दी है। ये भी एक देखिए साड़ी का कवर बन के तैयार हो गया है। इस तरीके से हम साड़ी को इस तरीके के कवर बनाकर भी रख सकते हैं। साड़ी होती है, सूट होता है, लहंगे होते हैं, उनको हम इस तरीके से ये कवर बनाकर उनमें रख दें तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। और दूसरा ये है कि ये बिल्कुल फ्री में ही बन के तैयार हो जाते हैं। ये देखिए थोड़े से कपड़े के पीस से भी ये देखिए कितना बड़ा ये कवर बन के तैयार हो गया है। इसमें चार पांच साड़ी आराम से आ जाएंगी। इस तरीके से हम आसानी से ये कवर बनाकर अपने कपड़े स्टोर करके रख सकते हैं। अब देखिए जो बाकी कपड़ा है उसका भी मैं यूज़ कर लेती हूँ। ये भी आइडिया आपके साथ शेयर करती हूँ। छोटे छोटे जो पीस कपड़े के होते हैं उनसे भी हम घर में काम आने वाली चीज़ें तैयार कर सकते हैं। इसको भी वेस्ट मैं नहीं करूँगी। देखिए इस तरीके से सबसे पहले मैं ये पीस कट कर लेती हूँ। देखिए जो आज मैंने आपके साथ कवर शेयर किए हैं उसमें ना तो प्लास्टिक शीट की ज़रूरत पड़ी, ना जिप की ज़रूरत थी और ना ही आटा या चावल बैग की कोई ज़रूरत थी। बस सिर्फ एक कुर्ती से ही से बन के तैयार हो गए हैं। तो हम इस तरीके से पुराने कपड़ों से भी घर में काम आने वाली काफ़ी सुंदर सुंदर चीज़ें तैयार कर सकते हैं। ये जो छोटे छोटे मैंने पीस कट किए हैं इनको भी देखिए जोड़कर मैं एक पीस तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरीके से ये एक पीस बनके तैयार हो गया है। अब एक और कपड़े का पीस बचा हुआ था, देखिए इस तरीके से इसके ऊपर मैं रख देती हूँ। जो नीचे कपड़े का पीस लगाया है वो चारों साइड से दो दो इंच आपने एक्स्ट्रा लेना है, मतलब कि जो नीचे कपड़ा है वो ज़्यादा लेना है। देखिए जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है उसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके फिर सिलाई लगानी है। इससे इसकी चारों साइड भी फिनिश हो जाएंगी। ये देखिए इस तरीके से ये बन के बहुत सुंदर रुमाल तैयार हो गया है। इस तरीके के भी रुमाल काफ़ी हम घर में यूज़ करते हैं। इस रुमाल का यूज़ देखिए हम डस्टिंग के लिए भी कर सकते हैं, जहाँ छोटे मैट की जब ज़रूरत होती है मैट के तौर पर भी इसकी ਵਰਤੋਂ कर सकते हैं। ये देखिए ये बचे हुए कपड़ों से भी काफ़ी मजबूत और सॉफ्ट ये रुमाल बनके तैयार हो गया है। इसकी आप ਵਰਤੋਂ मैट के तौर पर या रुमाल के तौर पर कर कर।